नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examacheivement में। मैं करुणा एक बार फिर से आपके सामने लेकर आई हूँ एक और वीडियो, और ये वीडियो होने वाला है class12th के home science subject के स्टूडेंट्स के लिए। इस वीडियो में आप पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 12 फैशन डिज़ाइन और व्यापार। इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ बहुत ही इजी लैंग्वेज के साथ। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले है फैशन क्या होता है। तो एक शैली या शैलियाँ जो किसी एक काल अवधि में सबसे अधिक प्रचलन में रहती हैं उसको हम फैशन बोलते हैं। नेक्स्ट है शैली क्या होती है। तो परिधान यानी कि कपड़े, वस्त्र, सहायक सामग्री की विशेष दिखावट, विशिष्टता। फैशन में शैली आती है और चली जाती है, परंतु विशिष्ट शैलियाँ सदैव बनी रहती हैं। नेक्स्ट है अस्थायी फैशन क्या होता है। कम समय के लिए होता है ये और एक ही बार आकर चले जाते हैं, इतने प्रभावशाली नहीं होते कि ग्राहकों को लंबे समय तक आकर्षित कर पाएं, जैसे कि हॉट पैंट, बैगी पैंट और बेमेल बटन। ये कुछ इस तरह के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है चिरसम्मत या फिर क्लासिक शैली किसे कहते हैं। तो कभी पूर्णतः अप्रचलित नहीं होती, लंबे समय तक लगभग स्वीकृत डिज़ाइन की सादगी की विशिष्टता है जो इन्हें आसानी से पुराना नहीं होने देती, जैसे कि ब्लेजर, जैकेट, पोलो शर्ट्स, छोटी काली ड्रेस और चैनल सूट इत्यादि। नेक्स्ट है फैशन का विकास। तो प्राचीन मध्यकाल से हम शुरुआत करेंगे। शैलियाँ एक साथ पूरी शताब्दी तक परिवर्तित नहीं होती थीं, मतलब लगभग 100 सालों तक एक ही जैसा अपना चलता रहता था। नवजागरण काल, तो पश्चिमी सभ्यता ने विभिन्न संस्कृतियों, रीति रिवाज और पोशाकों की खोज इस समय हुई या फिर की। फैशन परिवर्तन को बढ़ावा मिला, नए कपड़े और विचारों की उपलब्धता हुई। लोग नई वस्तुओं को पाने के लिए ललायित हुए यानी कि एक्साइटेड हुए। अब है फैशन का केंद्र फ्रांस, यहाँ पे फ्रांस की बात हो रही है। तो 18वीं शताब्दी के प्रारंभ में यहाँ पर ये चीज़ें प्रभुत्व वाली शुरू हुई। लोग दो प्रमुख वर्गों से आ जाते थे, एक वर्ग कहलाता था अमीर और दूसरा गरीब। 18वीं शताब्दी सम्राट लुइस चौदहवें के कोर्ट के सदस्य अपनी रुचि को प्राथमिकता देते थे।
पेरिस को यूरोप की राजधानी बना दिया गया। शाही न्यायालय से समर्थन रेशम उद्योग का विकास हुआ। रेशमी वस्त्र, रिबन और लेस भेजे जाते थे। सभी कपड़े हाथ से बनते और ग्राहक के अनुसार अर्थात ग्राहक के नाप के अनुसार बनते। कॉर्चर परिधान निर्माण की कला को कहते हैं, ये एक क्वेश्चन है। और कॉर्टीरियर यानी कि ये हो जाता है पुरुष या फिर महिला कॉर्टीरियर करके। नेक्स्ट है औद्योगिक क्रांति। तो वस्त्र निर्माण प्रौद्योगिक उन्नति, इसके कुछ पॉइंट्स हो जाएंगे जिसमें कि फर्स्ट पॉइंट में ये आ जाएगा। सेकंड, कम समय में अधिक वस्त्रों का निर्माण औद्योगिक क्रांति के दौरान हुआ। काटने वाले यंत्र और करघों का आविष्कार हुआ। अमेरिकी वस्त्र उद्योग का विकास हुआ और मध्य वर्ग का जन्म हुआ। अभी यानी कि औद्योगिक क्रांति के दौरान तीन वर्ग हो गए, अभी तक सिर्फ दो थे, अमीर और गरीब। अब हो गया अमीर, गरीब और इनके बीच में मध्य वर्ग। 1790 में क्या बदलाव आए? तो सबसे पहले तो सिलाई मशीन का आविष्कार हो गया, हस्तशिल्पों को उद्योग में बदला, बदला गया, फैशन का लोकतंत्रीकरण हो गया। और 1859 में इसाक सिंगर ने पैरों से चलने वाली सिलाई मशीन विकसित की। तो किसने की? इसाक सिंगर ने, जिसने हाथों को मुक्त कर दिया। उपयोग क्या हुआ? युद्ध के समय सैनिकों की वर्दी सिलने के लिए इसका उपयोग सर्वप्रथम किया गया। 1849 में क्या बदलाव आए? तो लेवी स्ट्रॉस ने टेंटों और माल डिब्बों के कवरों का उपयोग करके ज़्यादा चलने वाली पैंट बनाई। किसने बनाई? लेवी स्ट्रॉस ने, जिसमें औजार रखने के लिए जेबें भी लगाई गईं और इन पैंटों को डेनिम्स कहा गया। मजदूरों के लिए विशेष रूप से इन पैंटों का निर्माण किया गया था। एकमात्र परिधान जो पिछले 150 वर्षों से एक ही जैसा है। और अब 1880 में क्या बदलाव हुए? तो महिलाओं ने स्कर्ट ब्लाउज पहनने शुरू कर दिए। पहनने को तैयार कपड़ों का निर्माण होने लगा। लंबाई और कमर आसानी से मैप के अनुकूल बनाई जाने लगी। रोजगार से जुड़ी महिलाएं परिधानों को आपस में मिलाने की विविधता का काम आसान हो गया। और अब आ जाते हैं 19वीं सेंचुरी में क्या बदलाव हुए। तो जनता को जेब के अनुकूल फैशन मिलने लगा, यानी कि बहुत ज़्यादा पैसा उनको नहीं खर्च करना पड़ा। मेले और बाजार लगने लगे। यात्री व्यापारी बाजार में कपड़े लाते थे, अक्सर मोलभाव करते थे। विविध प्रकार के कपड़ों की मांग होने लगी। खुदरा दुकानें बाजारों में आने लगीं।
आजकल में क्या बदलाव हुए? अधिक संख्या में लोग शहरों में बस गए। उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बड़ी दुकानें, स्टोर श्रृंखला या फिर चेन स्टोर आ गए। इसके अलावा फैशन चक्र क्या होता है? तो जिस तरीके से फैशन बदलता है उसे सामान्यतः फैशन चक्र के रूप में जाना जाता है। वह समय या जीवन काल जिसमें एक फैशन अस्तित्व में रहता है, प्रवेश से लेकर अप्रचलन तक पांच स्तरों में गति करता है। शैली की प्रस्तुति क्या होती है? तो डिजाइनर अपने शोध और रचनात्मक विचारों को परिधानों में ढालते हैं और फिर जनसाधारण को एक नई शैली उपलब्ध कराते हैं। डिजाइनरों की रचना के लिए रूपरेखा, रंग, आकृति, वस्त्र जैसे अवयवों तथा अन्य विवरणों को एवं उनके एक दूसरे के साथ संबंध को बदलना पड़ता है। लोकप्रियता में लोकप्रियता में वृद्धि कैसे होती है? जब नया फैशन बहुत से लोगों द्वारा खरीदा जाए, पहना जाए या देखा जाए तो इसकी लोकप्रियता बढ़नी शुरू हो जाती है। और लोकप्रियता की पराकाष्ठा क्या होती है? जब कोई फैशन लोकप्रियता की ऊंचाई पर होता है तो उसकी मांग इतनी अधिक हो जाती है कि बहुत से निर्माता उसकी नकल करने लगते हैं। विभिन्न मूल्य स्तरों पर उसके रूपांतरों का उत्पादन होने लगता है। ये उसकी पराकाष्ठा कहलाती है। नेक्स्ट है, लोकप्रियता में कमी होना क्या होता है? अतः उस फैशन की प्रतियों का भारी संख्या में उत्पादन होने से फैशन प्रिय व्यक्ति उस शैली से ऊब जाते हैं और कुछ न, और कुछ नया देखना शुरू कर देते हैं। इस घटती लोकप्रियता वाली सामग्री को दुकानों पर कम कीमतों पर बेच दिया जाता है। शैली का परित्याग अथवा अप्रचलन क्या है? तो फैशन चक्र के अंतिम पड़ाव में कुछ उपभोक्ता पहले से ही नए रंग रूप में आ जाते हैं और इस प्रकार नया फैशन चक्र प्रारंभ हो जाता है। फैशन व्यापार क्या होता है? तो फैशन व्यापार का अर्थ है बिक्री के प्रोत्साहन के लिए सही समय पर, सही स्थान पर और सही मूल्य पर आवश्यक योजना बनाना। यदि इन सभी स्थितियों की योजना बनाई जाए तो अधिकतम लाभ प्राप्त किया जा सकता है। फैशन व्यापारी क्या है? व्यापारी वह व्यक्ति होता है जो प्रेरणा को डिज़ाइन में परिवर्तित करने के लिए सुसाध्य बनाता है। मतलब उसके दिमाग में कोई आइडिया आया और उस आइडिया को उसने एक डिज़ाइन में परिवर्तित कर दिया। संकल्पना के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करता है और फैशन उद्योग में उपभोक्ता की आवश्यकताओं और मांगों के लिए उत्पादों के नियोजन, उत्पादन, संवर्धन और वितरण पर ध्यान देता है। ये सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं? फैशन व्यापारी।
फैशन व्यापार को अच्छी तरह से समझना। तो फैशन व्यापारी किस तरीके से काम करता है वो हमने ऊपर देख लिया। और फैशन व्यापार को अच्छी तरह से समझना है हमें। तो फैशन व्यापार को अच्छी तरह से समझने के लिए ये महत्वपूर्ण है कि फैशन की वस्तुओं के उत्पाद, क्रय, संवर्धन और विक्रय में व्यापारियों की भूमिका की परख की जाए। व्यापारियों की प्रत्येक पहलू पर फैशन व्यापारियों की भूमिका की परख करे। किस आधार पर करे? तो विनिर्माण के आधार पर करे। विनिर्माण में फैशन व्यापारी किसी एक परिधान को बनाने में विभिन्न प्रकार के कपड़ों का उपयोग करते समय बहुत अधिक सावधानी बरतता है। वस्त्र की ऐतिहासिक और सामाजिक सांस्कृतिक सूझबूझ होने पर डिजाइनर की कल्पना शक्ति को वास्तविकता में बदलने हेतु मदद मिलती है। कपड़ों और परिधान निर्माण के ज्ञान का उपयोग करते हुए फैशन व्यापारी डिजाइनर द्वारा तैयार किए गए परिधान को ले लेता है और इसके उत्पादन का श्रेष्ठ तरीका ढूंढता है। साथ ही मूल्य और लक्षित बाजार जैसी बातों का भी ध्यान रखता है। नेक्स्ट है क्रय। क्रय का मतलब होता है खरीदारी या खरीदना। तो फैशन व्यापार का हिस्सा बन जाता है जब एक व्यापारी फैशन की सामग्री दुकानों में रखने के लिए खरीदता है। एक फैशन व्यापारी को फैशन की वस्तुओं के लिए लक्षित बाजार की जानकारी होना आवश्यक है और साथ ही उसे फैशन प्रवृत्ति विश्लेषण और पूर्वानुमान लगाने में भी निपुण होना चाहिए। इससे अधिक सही ऑर्डर दिया जा सकता है। एक डिजाइनर के साथ मिलकर कार्य करने वाला फैशन व्यापारी एक बार फिर वस्त्र निर्माण और वस्त्रों के विषय में डिजाइनर को अपनी विशेषता प्रदान कर सकता है। संवर्धन क्या होता है? जब फैशन व्यापारी डिजाइनर के लिए काम करता है तब उसकी पहली वरीयता यह होती है कि वह डिजाइनर के उत्पाद को उन दुकानों तक पहुंचाए जो उसे अधिक मात्रा में खरीदना पसंद कर सकते हैं। फैशन व्यापारी को न केवल रचनात्मक मस्तिष्क और प्रबल व्यापारिक कौशलों में दृष्टि की आवश्यकता होती है, बल्कि उसके उत्पादन कौशल भी तेज होने चाहिए। फैशन व्यापारी डिजाइनर द्वारा तैयार परिधानों को फैशन प्रदर्शनों द्वारा बढ़ावा देता है, जहां रचनाएं और उनके दृश्य प्रभाव संवाहित ग्राहकों का ध्यान आकर्षित करने के लिए बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त फैशन व्यापारी डिजाइनर के कपड़ों के लिए लक्षित बाजार ढूंढते हैं, जैसे बच्चों के कपड़ों की दुकानें या विभागीय दुकानें या फिर छूट देने वाली दुकानें, जैसा कि सेल लगी हुई है आजकल, हम लोग कह देते हैं ना इस दुकान पे सेल लगी है, वहाँ से कुछ खरीद लेते हैं। नेक्स्ट है विक्रय यानी कि बेचना।
तो फैशन व्यापार का अंतिम घटक विक्रय है। एक फैशन व्यापारी जो एक डिजाइनर के साथ काम करता है, दुकानों को फैशन की वस्तुएं बेचने के लिए उत्तरदायी होता है और दुकानें वह माल ग्राहक को बेचती हैं। इसके लिए भी व्यापारी को पूर्वानुमान और बाजार की प्रवृत्ति का ज्ञान होना चाहिए, जिससे वह वस्तुओं के उत्पादन की अनुशंसा यानी कि प्रशंसा कर सके। सृजनात्मकता महत्वपूर्ण होती है, जिससे व्यापारी यह सलाह अवश्य दे सके कि दुकान में वस्तुओं को कैसे प्रदर्शित किया जाए, यानी कि रखा जाए, लगाया जाए। जब फैशन व्यापारी एक खुदरा दुकान के लिए काम करता है तो उसके उत्तरदायित्वों में वस्तुओं को खरीदना और दुकान में सजाना भी शामिल रहता है। नेक्स्ट है आपका व्यापार के स्तर। तो फैशन उद्योग में व्यापार के तीन स्तर होते हैं। पहला, खुदरा संगठन में व्यापारिक गतिविधियां। दूसरा, क्रय एजेंसी व्यापार में सामान। और तीसरा, निर्यात उद्यम में व्यापारिक गतिविधियां। सबसे पहले हम देखेंगे खुदरा संगठन में व्यापारिक गतिविधियां। तो इसके अंतर्गत फैशन उद्योग के भीतर यह एक विशिष्ट प्रवर्धन कार्य होता है। यह व्यवसाय फैशन दुनिया की दुकानों को डिजाइनर के प्रदर्शन कक्ष से खुदरा दुकानों तक और फिर ग्राहकों के हाथ तक पहुंचाता है। यहाँ पे खुदरा जो दुकान बार बार आ रहा है, खुदरा का मतलब होता है जहाँ पे थोक में वस्तुएं मिलती हैं। ठीक है, थोक शब्द शायद आप समझ पाएंगे। यह खुदरा संगठन के अतिरिक्त आंतरिक नियोजन द्वारा प्राप्त किया जाता है। यह सुनिश्चित करता है कि व्यापार में विक्रय के लिए उस मूल्य पर माल का पर्याप्त प्रावधान रहे जिस मूल्य पर ग्राहक इच्छापूर्वक लेने को तैयार है। लाभप्रद प्रचालन सुनिश्चित करना। नेक्स्ट है क्रय एजेंसी व्यापार में सामान। तो यह एजेंसी वस्तु के क्रय के लिए परामर्श देती है, ग्राहकों के लिए सामान उपलब्ध कराने के कार्यालय का काम करती है, क्रय एजेंटों का उत्तरदायित्व पूरा करती है, विक्रेताओं को पहचान कराती है, मूल्य का मोलभाव करना, बनते समय और लदान पूर्ण गुणवत्ता की जांच करना। यह लागत और समय की पर्याप्त बचत करती है। उत्पादन प्रक्रिया गुणवत्ता पर नियंत्रण रखना, क्रय एजेंसियों के माध्यम से खरीदना और निर्यातकों के लिए लाभदायक सिद्ध होना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बैठता है निर्यात उद्यम में व्यापारिक गतिविधियां। ये आपका थर्ड पॉइंट है। तो निर्यात उद्यम में दो प्रकार के व्यापारी होते हैं। पहला तो क्रय एजेंट, मतलब कि जो सामान को खरीदते हैं, तो खरीदारों और उत्पादकों के बीच मध्यस्थता का कार्य सुनिश्चित करना कि उत्पाद का विकास खरीदार की आवश्यकताओं के अनुसार हुआ है। नेक्स्ट, स्रोत ढूंढने, नमूना लेने और खरीदार से बातचीत करने की जिम्मेदारी। और दूसरा होता है उत्पादक व्यापारी।
उत्पादन और खरीदार व्यापारियों के बीच मध्यस्थता का कार्य उत्पादन को समयबद्धता और खरीदार की आवश्यकताओं के अनुसार कराने की जिम्मेदारी होती है। नेक्स्ट है बाजार विभाजन। तो इसका कारण पहला है जनांकिकीय विभाजनीकरण। यह समूहन मुख्य रूप से जनसंख्या, आयु, जेंडर, व्यवसाय, शिक्षा और आय पर आधारित होता है। नेक्स्ट है भौगोलिक विभाजीकरण। मुख्य रूप से नगरों, राज्यों और क्षेत्रों पर होता है। जलवायु परिवर्तनशील हो सकती है। भौगोलिक में मतलब कि शहर का व्यक्ति अलग तरीके का परिधान पहनेगा, गांव का व्यक्ति अलग तरीके का परिधान पहनेगा। इसके अतिरिक्त कश्मीर का व्यक्ति अलग तरीके का परिधान पहनेगा और राजस्थान का व्यक्ति अलग तरीके का परिधान पहनेगा, क्योंकि कश्मीर में ठंड है और राजस्थान में गर्मी है। गांव में थोड़ा सा देहाती और पारंपरिक पहनावा चलेगा और शहरों में थोड़ा सा मॉडर्न पहनावा चलेगा। इसकी बात भौगोलिक विभाजीकरण में होगी। नेक्स्ट है मनोवृत्तिपरक विभाजीकरण। ये समूहन सामाजिक गतिविधियों पर, अभिरुचियों पर, मनोविमोद संबंधी कार्यों पर, आवश्यकताओं पर और अपेक्षाओं पर आधारित होता है। समान जीवन शैली वाले लोग लक्षित बाजार समूह बना सकते हैं। नेक्स्ट है व्यवहारगत विभाजीकरण। विशिष्ट उत्पादों या सेवाओं की राय पर आधारित समूह है। कई बार उत्पादों और सेवाओं के उपयोग का मूल्यांकन किया जाता है। सेवा उत्पादन में सुधार के लिए मदद से उसे दूसरों से अलग बनाते हैं। नेक्स्ट है फैशन के खुदरा संगठन। संगठनात्मक ढांचे में प्राधिकारियों की स्पष्ट समझ और पूरे किए जाने वाले प्रत्येक कार्य के लिए उत्तरदायित्व शामिल है। संगठन प्रणाली विभिन्न प्रकार की व्यापार सामग्री फुटकर फर्म के आकार और लक्षित ग्रह अनुसार भिन्न होती जाती है। छोटे एकल इकाई स्टोर क्या है? ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। तो पड़ोस की दुकान की तरह होता है, ये मालिक और परिवार द्वारा चलाए जाने वाले स्टोर होते हैं। विभागीय स्टोर क्या होता है? तो विभागीय स्टोर में पृथक भाग होते हैं जो विभागों के नाम से जाने जाते हैं, जैसे कि उसमें कपड़ा भी रख दिया, खेल का सामान भी रख दिया, यांत्रिक सप्लाई रख दी, स्वास्थ्य और सौंदर्य के प्रसाधन रख दिए, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण रख दिए, और तो और खाद्य उपता, उप, उत्पादों को भी वहाँ पर रख दिया। स्टोर श्रृंखला क्या होती है? तो ऐसी फुटकर दुकानें जिनका एक ही ब्रांड और केंद्रीय प्रबंधन होता है, जैसे कि कौन सा हम क्या देते हैं कि बाटा का शोरूम चल देते हैं या लिबर्टी के शोरूम में चल देते हैं, जहाँ पे आपको फुटवेयर्स मिलेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्या मिलेगा, पर्स मिल जाएगा लिबर्टी और बाटा से रिलेटेड। तो नेक्स्ट है प्रमुख विभाग। तो व्यापारिक प्रभाग क्या होता है? तो क्रय, व्यापारिक नियोजन और नियंत्रण, विक्रय, फैशन समन्वय, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं व्यापारिक प्रभाग में। नेक्स्ट है विक्रय और संवर्धन प्रभाग क्या होता है? तो इसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है? विज्ञापन की, दृश्य की, व्यापार विशेष घटनाओं की, प्रचार और जनसंपर्क की, जिससे कि हमारी चीज़ों की अधिक से अधिक बिक्री हो सके और अधिक से अधिक लोगों तक उसकी पहुंच जा सके। वित्त और नियंत्रण प्रभाव, तो जमा, खाता देय और समान सूची नियंत्रण, ये सारी चीज़ें वित्त और नियंत्रण में आ जाती हैं। प्रचालन प्रभाग के क्या कार्य हैं? तो सुविधा, भंडार दुकान और व्यापारिक सामग्री की सुरक्षा की देखभाल का काम प्रचालन प्रभाग करता है। कार्मिक और शाखा स्टोर प्रभाग का क्या काम है? यदि स्टोर प्रचलन बहुत बड़े हैं तो यह प्रभाग अलग से कार्य कर सकता है। नेक्स्ट है लक्षित बाजार। तो सबसे पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं। उपभोक्ता की वह श्रेणी जिससे व्यापारी अपने उत्पाद बेचने के लिए लक्षित करता है, मतलब वह वाला उपभोक्ता यानी कि वो वाले खरीदार जिन्हें व्यापारी अपना उत्पाद बेचना चाहता है, वो लक्षित बाजार कहलाता है। इसका क्या महत्व है? यह विक्रय विभाग को उन उपभोक्ताओं पर केंद्रित करने में सहयोग देता है जिनके द्वारा सामान खरीदने की संभावना अधिक होती है और विक्रय पर हुए व्यय का अधिकतम लाभ मिलता है। तीसरा है प्रक्रिया। तो बाजार विभाजन द्वारा किया गया, किया जाता है। एक ऐसी नीति है जो बड़े बाजार को उपभोक्ताओं के ऐसे उपसमूहों में बांटती है जिनकी आवश्यकताएं और सामान की उपयोगिता तथा बाजार में उपलब्ध सेवाएं सर्वसामान्य होती हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर 12 यहीं पर समाप्त होता है। इस चैप्टर के सभी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को मैंने इस वीडियो में सिंपल से सिंपल लैंग्वेज के द्वारा आप लोगों तक पहुंचाया है। आशा करती हूँ आपको चैप्टर समझ आया होगा। दोस्तों, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।